Hello friends, welcome to my channel TechnicalAswini. आज फ्रेंड हम एलजी के स्मार्ट टीवी में कैसे रिमोट कनेक्ट करेंगे और आपका एलजी का यूनिवर्सल रिमोट कैसे सेटिंग करेंगे, जो आपका डायरेक्ट सेट टॉप बॉक्स में कैसे इनपुट करेंगे, उसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। और फ्रेंड इसी के अंदर जो आपका रिमोट मिल जाता है वो आपका मैजिक रिमोट है, जिसी के अंदर आपका यूनिवर्सल रिमोट का डायरेक्ट सेटिंग मिल जाता है, जो आपका इसी टीवी रिमोट के थ्रू से आपका direct set top box home theatre आपका डायरेक्ट कनेक्शन कर सकते हैं, जो आपका अलग रिमोट लगाने की जरूरत नहीं है। तो चलिए फ्रेंड इसी का रिमोट का कैसे सेटिंग करेंगे उसी के ऊपर देख लेते हैं। तो फ्रेंड ये उसी का रिमोट है जो आपका मैजिक रिमोट है, जिसी के अंदर आपका डायरेक्ट वॉइस कमांड भी मिल जाता है। इसी को आपका पहले कनेक्ट करना पड़ेगा, जो आपका डिस्कनेक्ट और कनेक्ट कैसे करेंगे उसी के ऊपर देख लेते हैं। तो फ्रेंड इसी टीवी को आपका डिस्कनेक्ट करने के लिए आपका होम और बैक बटन आपको प्रेस करके रखना पड़ेगा। तो आपका होम और बैक बटन प्रेस करके रखेंगे तो आपका रिमोट का रेड कलर लाइट ब्लिंक होगा, जो आपका रिमोट टीवी से आपका डिस्कनेक्ट हो जाएगा। और आपका कनेक्ट करने का तरीका भी बहुत ईजी है। सर आपका ओके बटन प्रेस करेंगे तो आपका रिमोट टीवी से कनेक्ट हो जाता है, जो आपका बाद में चाहें तो डिस्कनेक्ट कर सकते हैं और आपका ईजिली कनेक्ट भी इसी के अंदर कर सकते हैं, जो आपका माउस रिमोट इसी के अंदर मिल जाता है। तो फ्रेंड सबसे पहले इंटरनेट कनेक्शन कर देते हैं। इंटरनेट कनेक्शन नहीं करेंगे तो आपका सेट टॉप बॉक्स का मॉडल नंबर सर्च करने की जरूरत पड़ जाता है, तो आपका set top box model number search नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड चलिए सबसे पहले इंटरनेट कनेक्शन कर देते हैं। तो फ्रेंड फाइनल मेरा इंटरनेट कनेक्शन हो चुका है। मेरे ऑलरेडी पहले सेटिंग था, जो आपका इंटरनेट कनेक्शन पहले सेटिंग हुआ था। और फ्रेंड इसी के अंदर आपका होम डैशबोर्ड मिल जाता है, तो आपका होम डैशबोर्ड के ऊपर एंटर करेंगे, उसी के अंदर ही आपका यूनिवर्सल रिमोट का सेटिंग मिल जाता है। और इसी डैशबोर्ड के अंदर आपका बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, जैसे आपका एयरप्ले और आपका ब्लूटूथ का ऑप्शन इसी के अंदर मिल जाता है। उसी के ऊपर में आपका थ्री डॉट मिल जाता है, उसी के अंदर आपका यूनिवर्सल रिमोट का सेटिंग मिल जाता है, जो आपका यूनिवर्सल रिमोट डायरेक्ट आपका सेटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले जो भी आपका होम थिएटर और आपका वायरलेस कनेक्शन आपका इसी रिमोट के थ्रू से आपका यूज करना चाहते हैं, उसी का इनपुट टीवी में लगाना होना ज़रूरी है। जैसे आपका सेट टॉप बॉक्स हो गया, सेट टॉप बॉक्स का H D M I port TV में इनपुट होना ज़रूरी है, तभी आपका रिमोट काम करेगा। और आपका होम थिएटर लगाना चाहते हैं तो जो आपका होम थिएटर से आपका एयर से इनपुट और आपका ऑप्टिकल का इनपुट टीवी से लगाना होना ज़रूरी है। उसी के बाद ही आपका होम थिएटर और सेट टॉप बॉक्स रिमोट से आपका कनेक्ट कर सकते हैं। जो आपका टीवी का मैजिक रिमोट आपका सेट टॉप बॉक्स यूज कर सकते हैं, उसी रिमोट के थ्रू से आपका होम थिएटर भी यूज कर सकते हैं, जो आपका यूनिवर्सल रिमोट आपका यूज कर सकते हैं। उससे पहले आपका होम थिएटर और सेट टॉप बॉक्स कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपका होम थिएटर और सेट टॉप बॉक्स टीवी के वन मीटर डिस्टेंस के अंदर होना ज़रूरी है, तभी आपका मैजिक रिमोट आपका सेट टॉप बॉक्स और होम थिएटर से कनेक्ट होगा और आपका काम करेगा। उसी के बाद इसी के अंदर मैं अभी सेट टॉप बॉक्स कनेक्ट कर रहा हूँ, इसीलिए सेट टॉप बॉक्स का सारे मॉडल नंबर शो करेगा। जो भी आपका सेट टॉप बॉक्स का मॉडल नंबर है उसी के ऊपर टैप करेंगे। उसी के ऊपर टैप करने के बाद आपका पहले आपका चैनल चेंज करने के लिए ऑप्शन दिखाएगा, तो आपका चैनल चेंज करेंगे तो आपका सेट टॉप बॉक्स काम कर रहा है, तो आपका उसी रिमोट का आपका सेटिंग करके कनेक्ट कर देंगे।
उसी तरह ही आपका सारे होम थिएटर और आपका सेट टॉप बॉक्स इसी मैजिक रिमोट के थ्रू से डायरेक्ट कनेक्शन कर सकते हैं, जो आपका ब्लूटूथ वाला मैजिक रिमोट इसी के अंदर आपका डायरेक्ट मिल जाता है। तो फ्रेंड इसी के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिए, मैं आपको फुल डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो फ्रेंड इतना था वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। Thank you.